हेलो गाइज गुद मॉर्निंग तो एक बार फिर्ट से आपका स्वागत है मेरे चेनल यूपिटर क्लासेज पर तो गाइज जैसे कि हम अपने एक कंप्यूटर सीरीज कर रहे हैं नॉलेज आफ कंप्यूटर हमारा जो कंपोनेंट है वो कवर हो रहा है VLW के लिए स्पेशली तो गाइज मैं एक टॉपिक कंप्यूटर का आपका कवर करवा चुका हूँ जिसमें मैं पढ़ा इंट्रडक्शन टू कंप्यूटर जेनरेशन अफ कंप्यूटर एंड क्लासिफिकेशन अफ कंप्यूटर ठीक है गाइज ये तीन चीज़े हम पढ़ इन कौश्यटर को attempt किजिए प्छले attempt करेंगे आंसर देखेंगे मजा नहीं आयेगा ठीक है उनफiciones को इस तरह से attempt करना है जैसे कि आप अपने exam में एक्जाम में प्रस्राय को जो एकेशन करेंगे और आपको उपले टेलेग्र्रम चैनल पर प्रोवाइड कर दूंगा एप्लिकेशन में एक फोल्टर बना दूँगा जहां पे इसको मैं इसके वो शियर कर दूँगा ठीक है पुरानी PDF आपको नहीं मिली लेक्शर की वो भी आज में प्रोवाइड कर दूँगा क्यूंकि मुझे टाइम की कुछ दिक्कत रहती है जिसकी कारण में आपको वो सब प्रोवाइड जल्दी नहीं कर सकता ठीक है तो अफिशल आप भी हमारी डाउनलोड कर लिजिए PDF के लिए हमारे टेलेग्रम चैनल को जॉइन कर लिजिए अगर आप मुझे फॉलो करना जाते है हमारा एक फेसबुक ग्रूप है वर्टसेप ग्रूप है उनको जॉइन करना वह सारे कोशन में आपको करवा चुका हूं करवा इन सेंस के मैं आपको पढ़ा चुका हूं पीछले अपली तीन लेक्टर में ठीक जो कंप्यूटर वाइड जो है यह गाईज डिराइव कहां से हुआ है ठीक है आपके सामने गरीक इंगलिश हिंडी एंड लैटिन आप य आपको सबको पता है कि हमारा कंप्यूटर वाइड जो है यह निकला है गईज लैटिन वाइड से आई होप कभी तक आपने आंसर का कर दिया होगा ठीक चलिए नेक्स्ट कोशन पर चलते हैं हमारा नेक्स्ट कोशन है इन्पूट आउटपूट एंड प्रसेसिंग होंगे मोबाइल डिवाइस इन्फोर्मेशन प्रसेसिंग साइकल सर्किट बोड और कंप्यूटर सिस्टम इन्पूट आउटपूट और प्रसेसिंग डिवाइस मिलकर किस चीज को यहां पर बनाते हैं किस इसको रेप्रेजेंट करते हैं आपको इसका आंसर बताना है जल् ऑमारे पास क्रेक्ट आंसर है हमारा कंप्यूटर सिस्टम ठीक है एक इन्पट डवाइस भी होती आउट डवाईस भी को सिरिस्ली देखा हुआ चलिए अगला q с देखते हैं, which of the following is the correct order of the four major functions of a computer, अब आपको उनका correct order बताना है, सबसे पहले क्या चीज़ होती है, उसके बाद क्या चीज़ होती है, उसके तीसरे नमबर पे कौन सी चीज़ आती है, और चोथे नमबर पे कौन सी चीज़ आती है, ये चारों चीज़े आपको बतानी है, कि किस-किस मतलब order में आती है, पहला है हमारे पास option, process, output, input, storage, input, output, process, storage, process, storage, output, input, input, process, output, storage, तो आपको बताना है सबसे पहले हमारे पास क्या आता है देखिए आपको सबसे पहले इतना तो पता है कि हमारे पास input आएगा ठीक है पता होगा आपको आप इसमें ना दो options को eliminate, elimination का method भी आपको सिखाऊंगा ठीक है इसमें दो option नहीं कि जो तीसरा option है इसको आप eliminate कर सकते हो और पहला option eliminate कर सकते हो क्योंकि पहले लां प्रोसेसिंग पहले नहीं होती है अब पच़ेस लुट प्हट ओगetin दूसरा दिखिये दू-स कट हो गया आपके पास बचा आप दूसरा आप्शन और वचा आपके पास चोथा आप इस पहले पता है आपको की निपूट होता है उसके बाद क्या होता है डियरेक्टली गाइज देखिए आउटपूट तो आता नहीं है इसका बीसमें हमारी प्रसेसिंग होती है तो गैज इसका option number 4 जो है वो बिल्कुल सही answer होगा ठीक है पहले input होगा फिर process होगा फिर हमार पस output निकलेगा फिर उसकी comes to उसको memory में store करेंगे ठीक है चलिए guys I hope कि आप इन questions को अच्छे से attempt कर रहे होंगे क्योंकि अब मैं video record कर रहा हूं live तो हो नहीं hope कि आप ऐसा करेंगे collecting the data and converting it into information is called देखो data को collect करना और बाद में उसको information में collect करना उसको हम क्या बोलते हैं उसको हम क्या बोलते हैं processing compiling processing दो और option आ गया ठीक है या exporting ठीक है उसे हम क्या बोलते हैं तो गाइस देखो यहां पर दो options आ चुके हैं चलिए हम इसको तीन ही option मानके चलते हैं processing को cut कर लीजिए processing compiling and exporting तीन options आपके सामने और आपको आंसर बताना है data को collect करना और उसको information collect करने को क्या बोलते हैं ठीक है तो उसे guys क्या कहते हैं I hope कि आप answer करेंगे जितने ही बच्च चलिए यह हमरे पास अगला question computer cannot perform अब computer क्या चीज़ नहीं कर सकता है input अभी हमने देखा output अभी हमने पिछले question में देखा thinking छोड़ो इसको processing हमने यह भी देखा तो guys simple सा question है इस question को आंसर करना ही जाहिए करना बनता भी है ठीक है तो guys simply question है इस question को जो answer है हमारे पास वह है thinking सिर्फ computer जो है सोच नहीं सकता है बाकी वो सारा कुछ कर सकता है ठीक है चलिए अगला question देखते हैं छटा question a computer cannot perform which of the following function अब computer जो है कौन सी question सकता है addition obviously कर सकता है subtraction भी कर सकता है division भी सकता है लेकर एक एक जो है वह बेकर ही बना सकता है ठीक है चलिए इसी question था बोलो की सब्सक्राइब क्या लॉलीपाप question दे रहे हो आप लेकर लॉलीपाप question आ रहे हैं लेकर आपको इनके answer करने पड़ेंगे comment box करना ही पड़ेगा आपको इन सब questions का answer करना पड़ेगा ठीक है क्योंकि इतनी महनत में कर रहा हूं थोड़ा सा आपका भी बनता है कि थोड़ा सा आप भी इसमें participate करें तो मुझे अच्छा लगेग कि नहीं बच्चे मैं बच्चों को अच्छे से पड़ा पा रहा हूं this is my full motivation पार्ट नमबर डिस्क्रिप्शन और नमबर पार्ट कितने हैं डिस्क्रिप्शन क्या है वह हमारे यह यह आडर में होते हैं किसकी एक्जेंपल है किसकी एक्जेंपल है कंट्रोल आउटपुट प्रोसेसिंग फीडबेक अब बताओ सर लॉलिपॉप क्वेशन है चलो देखते हैं कितने बच्चे इस क्वेशन नमबर सैवन का आंसर कर पाते हैं आई हूप कि अभी तक आपने इसका वीडियो को पास कर लेना और इसका कमेंट कर देना ठीक है क्याआ है है Dimee फिट साफ कंप्यूटर are कंप्यूटर के जो बैने फिट्स हैं वह क्या क्या है बहुत फास्ट एंट कें स्कूर हुज एमाउंट अप डेट सॉर्फ भी होगा फिर भी हम Aggression आउटपूट जो प्रवाइड करेगा इसके बार में सोचता है इस तरह से कह रहा है कि कंप्यूटर भी सोचता है ठीक है चोथा आप्शन है आल आप दियो आप दियो यानिकी उपर वाले सारे तो कई सिंपल सा कोशन है यार इसमें ठीक है देखिए ठीक के बाउट प्रसेसिंग बारे में सोचता है क्या तो कर दीसरे अप्शन आप्शन के बारे में देखते हैं प्रोइट एक शर्त होती है कि उसको जो है इनपूट जो है वहाँ क्रैक्ट मिलना चाहिए इसने का इनपूट गलट डालेंगे तो आपका आउट्पूट जो है वह भी गलत आएगा ठीक है बहुत फास्ट होता है और यह बहुत ज़्यादा डेटा अपने अंदर स्टोर कर सकता है यह फाइदा है कंप्यूटर का त जो कल वाली वीडियो करंट अफेर के मैंने डाली ती इसमें मैंने वीकली करंट अफेर के 30 कोश्चन आपको 20 कोश्चन करवाए थे ठीक अगर नहीं देखी अब वह बिजा कर देख लेजें क्यूंकि करंट अफेर बैक्बॉन होती है आज कल क्या आपके अपको एक थी दिमाग में आ जाएंगे नये वाले कंसेत्स कोश्चन देखे एक collection आप नप्रसच्ब आइटम उगाल्ड ये जो आइटम प्रोसच को हमक्या बोलेंगे information बोलेंगे data बोलेंगे memory बोलेंगे या reports बोलेंगे क्या बोलेंगे ठीक है अभी देखो हमारे पास जो data process हुआ ही नहीं है उसे हम क्या बोलेंगे information तो होगा नहीं चलो देखी report reports reports का पाती है जब हमारा data process हो जाए memory में कब स होता है जब हमारा data process हो जाए information कब बज़ा है जब data process हो जपाए अभी वो process हुआ ही नहीं है तो हमाधे पास data data process हुआ ही नहीं है तो क्या होगा वह हमारे पास simply होगा Guy टदेटा ठीकिंगा आप्श्ट करेक defensive answer ठीक ant which among of the following cycle consists of an output अब इसमें से कौन से साइकल में output भी होता है processing भी होती है sorry input भी होता है processing भी होती है output भी होता है storage भी होती है as it constituents अब इन सारों को मिला के हमारे पास क्या चीज बनती है ठीक इसका एक पांजमा वाला लिख लेना पांजमा अप्शन डेटा ठीक है पांजमा अप्शन डेटा लिख लेना वन अप्शन processing second option output third option input fourth option storage फिफ्ट अप्शन डेटा अब आपको दाना इनमें से कौन सा साइकल जो है जिसमें सारे चीज़े होती है इंपट भी होता है प्रसेसिंग होती इसकी आउट्पट भी होता दो आपके बिल्कुल भी नहीं होंगे आप यह सब है किसकी होते हैं यह सब डेटा होता है डेटा को ही आप निकलती है है इनके इन्फरमेशन निकलती बाइब siya होती है और आप एफ कर रहे हैं क्युछ वीडियो my आप उमीद पर खरए उतरेंगे यह मेरी इंमीद है इसमीद पर कौन खरा उतरता है बच्चेंट मेरी वीडियो को और यह अगलेIf नेकिन दखते है इनमें से कोए है ठीक है जिसको ऑर्गनाइपन पर्जकाचा जाता है वह क्या चीज है क्या चीज है प्रोसेस सॉफ्टवेर स्टोरेज इनफॉर्मेशन सुगाई चार आप्षन आपके सामने स्क्रीन पर आचुके हैं तो आपको कमेंट करना है जल्दी से कि वीडियो को पास करें को सचिए क्या चीज है को सब्सक्राइब को अच्छे से पढ़न बताना है बिल्कुल कोई यहां पर दोखे बाजी नहीं करने अगर आप जूट बोलेंगे तो आप अपने आप से दोखा करेंगे मेरे साथ तो कोई दोखा नहीं होने वाला ठीक है चलिए इस कोई कर्यक्ट आंसर है वह इंफॉर्मेशन तो इनफॉर्मेशन क्या है वह और अपने इसका अंसर ठीक हुआ होगा इस लिए बोल रहा हूँ क्योंकि आपके लिए फाइदे मंद अपके कमेंट से मुझे क्या मिलेगा नथी इतना होगा खुशी मिलेगी कि बच्चे यार सची में मेरी प्लासे ले रहा हूं उनको पढ़ रहे है डिटर और इंफॉर्मे क्या data है या information जिसे हम computer को run करते हैं उसे हम क्या कहते हैं hardware CPU peripheral software ठीक तो guys देखिए इस question में आपको प्रिशानी आ सकती है वो क्या प्रिशानी होगी अभी मैं आपको answer आके बताऊंगा इसका और प्रिशानी क्या है वो भी मैं आपको बताऊंगा उससे पहले आप इस question का answer comment कीज वो data information जो computer को run करने के लिए मज़द करते हैं hardware तो हो इन सकता क्योंकि computer खुद हाडवेर है CPU क्या करता है CPU पता है कि processing करता है ठीक है यह तो computer को चलाएगा नहीं peripheral devices हम आगे पढ़ने क्या होती है ठीक है software तो guys वो software ही है जो हमारे computer को run करने मज़द करता है अगर software ही नहीं होगा तो हमारा hardware तो चले गई नहीं ठीक है अगर आपको कहीं पर software ना दिखे तो अगर कहीं पर आपको software की जगा प्रोसेसर दिखे तो आप क्या answer comment करके आएंगे वहाँ पर क्या answer correct करके आएंगे आप वहाँ पर प्रोसेसर को टिक कर गया ना अगर वहाँ पर software नहीं हुआ ओके चलिए गाईज अगला question क्यों बढ़ते हैं I hope आप वीडियो को enjoy कर रहे हैं ठीक है The steps and tasks needed to process data जैसे के such as responses to questions are clicking and icon are called Steps जो हैं जो data को process करने के लिए लिए जाते हैं ठीक है जैसे के response to a question, question का response करना या किसे एक icon पर click करना उसे हम क्या बोलते हैं Instructions बोलेंगे उसे Operating system बोलेंगे, application software बोलेंगे या system unit बोलेंगे तो guys देखिए अगर हम किसी question का response करते हैं ठीक है Task needed to process data पहले question को समझे The steps and tasks, वो steps और वो टास्क जो data को process करने के लिए जाते हैं जैसे कि इसने यहां पर कहा है response to a question, question को response करना या किसी icon पर click करना उसे हम क्या बोलते हैं तो guys वो होती है हमारे पास, बताइए अलीज है, hope comment कर दिया होगा तो guys इसका correct answer instructions वो होती है हमारे पास instructions ठीक है चलिए, प्यारा question आपके लिए लेकर आया हूँ, अलगसा earliest calculating device is early आ गया, आपका history of computer से question आ गया सबसे पहली calculating device क्या थी, calculator, abacus, difference engine या analytical engine so guys, 14th question का आप guys यहां पर answer करेंगे, क्या है इसका answer so guys मैंने आपसे कहा था कि जो earliest calculating device थी, कुछ इस तरह की थी ठीक है, जिसमें बीच में यह लगी हुई थी अब अपने guess कर लिया होगा कि यह क्या चीज है क्योंकि मैंने आपको image भी दिखाई थी ठीक है, जिस वकद मैंने आपको पढ़ाया था, so guys that is abacus that is abacus, ठीक अब जो जो question पूछूँँगा ना, उनका question answer कीजेगा, क्यों कीजेगा उनका question का answer क्योंकि मैंने आपको पढ़ाया है, ठीक abacus can perform, abacus क्या perform कर सकता है, addition, subtraction, multiple, multiplication and addition option, चोथा option है, आपके पास both one and two, ठीक है, तो जल्ले से question को answer केजिए, आपको पताए कि abacus जो है, calculating पहली device थी, अब वो क्या कर सकता है, addition तो कर सकता है, वो बिल्कुल कर सकता है, ठीक है, subtraction भी कर सकता है, दोनों option है, तो इसमें आप देखिए कि चोथा option में लिखा है, कि पहला और दोनों दूसरे हैं, तो guys, fourth option is correct answer, आपके आपने comment कर दिया होगा इसका answer, यह question भी पढ़ा चुका हूँ, अब जो नपर की टेकनलोजी तो जो जो थी calculation करने के लिए उसे हम क्या बोलते थे, नेप्टोलोजिया, वाइबोलोजिया, सैमी कंड, सैमी कंडन, सैमी कंड, नेप्टोलोजी, ठीक, या रैप्डोलोजिया, तो guys, easy question है, मैंने आपको पढ़ाया है, कुछ बच्चों इसको जिनने नहीं पढ़ा होगा, क्योंकि जिनने वो वीडियो नहीं देखी होंगी, वह इसका आंसर तो पक्कार नेप्टोलोजिया कर देंगी, इनका नेप्टोलोजिया हो जाएगा गल्त आंसर, इसका जो correct आंसर है, option number 4 is your right answer, जलिए, पैसके लाइन, पढ़ा चुका हूँ, पैसके लाइन को और क्या कहा जाता है, पैसके लाइन is also known as, जलिए से इसका आंसर कीजिये, अबेकर्स, एडिंग मशीन, डिविजिन मशीन या डिफरेंस मशीन, ठीक, मैंने आपको पढ़ाया था, आपने आंसर कर दिया होगा, तो अगर इसका सही आंसर है, आडिंग मशीन, ठीक है, पैसके लाइन को आडिंग मशीन भी कहा जाता था, ठीक है, यह हमारा नेक्स्ट कॉश्चन, पंच्ट कार्ड, सबसे पहले किसने इंट्रिड्यूस किये थे, पंच्ट कार्ड, ठीक है, पावर्स, पास्कल, जैक पावर्स, या हर्मेन हॉलरेत, ठीक, तो एटिंथ कॉश्चन का जो आपको आंसर है, कमेट बक्स करना है, अगर आता है वेल औगुड पढ़ा होगा, तो करोगे, नहीं पढ़ा होगा, तो कहां से करोगे, ठीक है, तो गाईज, इसका आंसर जो है, तीसरा option जो है, बिलकुल क्रेक्ट है, ठीक है, जैक वार्ड ने क्या किया था, उसने पंच्ट कार्ड को किया था, अब आप बताएंगे कि जैक आप कंप्यूटर बिल्कुल इजी है ठीक है इसको यह ज़्यादा अप्शिन पढ़ने की ज़रूरती नहीं है आप जले से कमेंट बक्स कीजिए ठीक है तो आपने कमेंट बक्स कर दिया होगा अब आप इसके एक और चीज़ भी कमेंट बक्स करेंगे कि इसने क्या बोलते है फाधराप कंप्यूटर था वह तो पता है कि सबको चार्लस गापवेज था लेकिन इसने कौंसा कंप्यूटरः आज заключ किया था वह आप बताएंगे ठीक है कौन सा कंप्यूटर इसने एजाद किया था जिसके बाद इसको बताया गया था कि यह क्या है फादराफ कंप्यूटर है चलिए यह हमारा अगला कोश्चन है 20th कोश्चन बिल्कुल 30 कोश्चन को 30 कोश्चन करके जाने आप देखे कितना प्यारा कोश्चन है यहां पे पूछा गया है अनलेटिकल इंजिन जो है फिर्स जिएरेशन आफ कंप्यूटर के दुआरा ड्यूटर की टाइम इसको ड्यूटर किया गया है आप यह मैम्मरी यूनिट क्या यूज करता था यह आप कमेंट बक्स करके मुझे बताएंगे अगर आप ने अच्छे से वीडियो को देखा हो तो obviously आप इस question का answer असानी से कर लेंगे ठीक है पहला option है RAM, RAM तो होती नहीं उस वकत ठीक है दूसरा option है floppies, cards, counter wheels तो बच्चे आप बताएंगे कि memory unit as a क्या use हुआ था analytical engine जब develop हुआ था first generation of computer के time तो guys इसका answer जो है option number C, wheels वहाँ पर use हुए थे, counter wheels यूज हुए थे, ठीक अगर किसी question में doubt लगता आप comment box कर सकते हैं, ठीक कभी कभी में भी मुझसे भी गलती हो जाए अगला question देखिए, tabulating machine जो है first electromechanical machine जो है इसको develop किया गया था, किस के द्वारा, Harman Hollerith, Harvard Icon, Blyce Pascal या John Napier, ठीक है, तो guys देखिए, आपर answer तो मिल-मिल जैसे रहे हैं, आपको कि Blyce Pascal तो होगा नहीं, Pascaline ने, इसने जो machine थी Pascaline की थी, John Napier ने, जो Napier Boon Technologies उन्होंने अजाद की थी, ठीक है, अब यहाँ पर आपको दो option बचते हैं, आपको समने 1 and 2, आपको इन में से क्या करना है, अब जो इसने पढ़ा होगा, वो असान से कर देगा इसका answer, इसका जो correct answer है guys, वो है, हमारे पास अगर नहीं पढ़ाया है तो comment box कर लिए सरब नहीं पढ़ाया है नहीं, अगला question, first electronic computer, यहनी कि E-N-I-A-C, electronic computer किस ने design किया था, जोन वो न्यूमेन ने, जोसफ M. जेकवर्ड ने, प्रेसपर एकड और जोन डव्यो माकले ने, या all of the above, या इन सब ने किया था, ठीक, आप दिखेगा जिसमें कुछ option जो हैं, वो cut हो जाते हैं, चोथा option तो होगा नहीं, क्यों, क्योंकि इन सब ने तो किया यह नहीं होगा, अगर आप ने चिसे पढ़ा होगा था, आप इसका answer कर देंगे, जो correct answer है, वो है option number 3, या प्रेसपर एकड और जोन डव्यो माकले ने, इन आप इसका answer करेंगे, मैंने पहले कहा था, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखिए, पहले जाके उन वीडियो को देखिए, उसके पर आप इस वीडियो पे आईए, ठीक है, तब जाके आप इन question का अच्छे से answer कर पाएंगे, अब, दीए कितना प्यारा question है, ऐसे question को storage is called, पहला computer जिसने यहां पे storage प्रोवाइड की थी, उसे क्या कहा जाता था, adsec, advac, mark1 या ace, ठीक है, इस question का answer तो करना बनता है, क्योंकि मैंने पढ़ाया भी है, मैं बार-बार कहा हूँ, मैंने पढ़ाया है, तो कहां पढ़ाया है, वीडियो के lecture आपको मिल जाएंगे, और यहां पे i button बीच में दिख रहे होंगे, आपको वहां पर जाके, पूरी playlist बनिए, knowledge of computer की वहां जाके देख सकते हैं, ठीक है, इसका correct answer है, आप यह तक आपने आयोप कर लिया होगा, जो नहीं वीडियो देखी है, नहीं देखी है, उनको देख लिजे, फिवा जो correct answer है, वह हमारा ADSAC, ADSAC की full form, आप मुझे comment box करेंगे, अच्छे से ADSAC लिखके, इस तरह करके, आप इसका comment box करेंगे, कि मुझे भूल चुकी है, आप मुझे बताएंगे, okay, ADSAC पहला computer था, जिसने यहां पर storage प्रवाइड की थी, चलिए, next question के रमूव करते है, name the first general purpose electronic computer, पहला general purpose electronic computer, मैं आपको पढ़ा चुका हूँ, वह कौन सा था, आपके सामने option है, यहां पर, ADVAC, ADSAC, UNIVAC, या ADVAC, ठीक है, यहां पर ED है, यहां पर AD है, चलिए, यह AD है, यह AD है, आपको बताना है, कि first general purpose electronic computer कौन सा था, अभी तक आपने answer कर दिया होगा, I hope, क्योंकि मैं hope कर सकते ह मैंने बाबा कहा, कि मैं hope कर सकते हूँ, आपको लेकर answer करने है, तो इसका जो correct answer, that is UNIVAC, that is UNIVAC, चलिए, अगले question के तरफ, move करते हैं, guys, computer size was very large, computer size का ना बहुत बड़ा था, कौन सी generation में, first generation में, second generation में, third में, या fourth में, तो guys, आपको बताना है, मैंने आपको उसके दिखाए भी थे, कि किस तरह का ये computer है, कितना बड़ा हुआ करता था, पूरे room का side, उस computer का हुआ करता था, तो guys, वो था first generation में, अब आप मुझे बतायेंगे, कि first generation में, कौन सी technology का use किया गया था, option आपको दे दूँगा, यहां वेक्यूम ट्यूब का use किया गया था, यह integrated circuit का use किया गया था, आप इन question, यह तीन option है, इस question का भी answer आप कर देजेगा, comment box में, मुझे अच्छा लगेगा, चलिए, जो question पूछा था, वो आपके सामने आ गया, first generation computer को किस पे base था, आप यह question में आप से post चुका हूँ, इसका option है, transistors, conductors, ICs and vacuum tube, इस question का answer में आपको नहीं बताने वाला हूँ, 27 करके इस का answer कर देजेगा, comment box में, ठीके, मैं भी देखूंगा, तो जिस बच्चे का, जो जिस बच्चे ने सारे comments किये होंगे, उस बच्चे का मैं अगली वीडियो में नाम लूँगा, ठीके, चलिए, computer built before the first generation computer was, first generation computer के पहले जो computer बनाया गया था, वो कौन सा computer था, mechanical computer था, electromechanical computer था, electrical computer था, electronics gadgets थे, ठीके, जो computer first generation computer के पहले बनाया गया था, ग्राइस, that was electromechanical computer, कौन सा था, electromechanical computer, ठीके, अब हमारे पाचे हैं, वीडियो के दो question वह भी देखेगा और उन question का answer भी कीजेगा ठीक है first generation computer used अभी हमने languages नहीं पढ़िए लेकिन आपको मैंने यह बताया था कि first generation computer जो है कौन सी language guys यहाँ पर use करते थे ठीक है मेशीन लेंग्वेज असेंब्ले लेंग्वेज या मशीन या असेंब्ले दोनों या हाई लेवल लेंग्वेज तो बचो आपके करने को मिलेगा क्योंकि 25 को 25 नंबर का computer है उसको हम चोड़ेंगी नहीं ठीक है कि speed of first generation computer was in first generation की computer को की speed उसको किसमें major किया गया था किसमें major किया गया था first generation computer के speed को किसमें major किया गया था options आपको सामने nanoseconds, milliseconds, nanomilliseconds या microseconds तो बचे इस question का answer जल्ले से comment वक्स कीजिए तो तब तक मैं आपको इस answer बता दूँगा अभी तक आपने कर दिया हुगा क्योंकि वीडियो पास करके comment करेंगे तो इस question को पीडियाफ चलो आप देख लीजिए इन question को यह देखिए यह 31st question वीडियो को पास करके इसको answer कीजिए अब मैं देखूंगा कि 31 से लेके 35 question तक कौन answer करता है ठीक है उसका नाम वीडियो अगली वीडियो में लिया जाएगा और उसको उसके comments को मैं कर दूँगा यह 32nd question है वीडियो को पास कीजिए इसका answer कीजिए इन question का answer में आपको next जो हमारी वीडियो होगी mcq उसमें बता दूँगा यह हमारा 33rd question है अच्छे से पढ़िए वीडियो को पास करके इसका answer कीजिए यह 34th question है ठीक पढ़ूंगा नहीं पढ़ना खुद आप यह 35th question है यह भी आप खुद पढ़के इस question का answer करेंगे तो गाइस यह थी हमारी आज की वीडियो आई होप कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी जो मैंने कहा वह आपको अच्छा लगा होगा ठीक है तो अगर आपने वीडियो नहीं देखे करेंट फर की वीडियो ने देखिए उसको जाकर देख लिजे वीडियो खत्म करते हैं गाइस यहाँ पर thank you God bless you all love you all जेहन